हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सब लोग। Welcome to study IAS। तो यहाँ पर हम लोगों को, जैसा आप लोगों को पता है, हम indian art and culture जो कि Nitin Singhania की बुक है वो यहाँ पर फुल्ली डिस्कस कर रहे हैं और डीपली बहुत ज़्यादा डिस्कस कर रहे हैं। तो ये है हमारा आज का लेक्चर नंबर सेवन जो कि रहेगा SOUTH INDIAN Art के ऊपर। यानी हम यहाँ पर SOUTH INDIAN Art को डिस्कस करने वाले हैं। हमने अभी लेक्चर नंबर सिक्स में गुप्ता एज कंप्लीट कर लिया है। गुप्ता एज हमारा पूरा कंप्लीट हो गया है। ये हमारा चैप्टर वन चल रहा है, डीपली कवर कर रहे हैं, इस वजह से हम पार्ट्स में यहाँ पे डिवाइड करते हुए जा रहे हैं। तो अब हमारा आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं South Indian Art. South Indian Art में टेम्पल्स Architecture किस तरीके से हुआ करते थे, और फिर उसके बाद SOUTH INDIAN Art में चोला Art आया, इन सब के अंदर टेंपल Architecture क्या होते थे, स्कल्पचर्स कैसे हुआ करते थे, स्कल्पचर्स के फीचर्स, टेंपल Architecture के फीचर्स, यानी कि किस किस स्टाइल में कैसे कैसे फीचर्स हुआ करते थे, ये सारी चीज़ें आज हमें SOUTH INDIAN Art में फुल्ली डिस्कस करनी है। तो गाइस स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना सेशन आज का। तो SOUTH INDIAN Art, अब जो टेम्पल Architecture है SOUTH INDIAN Art में वो कब से बिगिन हुआ? अंडर पल्लवा रूलर के, ठीक है। पल्लवा रूलर के अंडर यहाँ पे टेम्पल Architecture जो कि SOUTH INDIAN Art का, साउथ इंडिया, SOUTH INDIAN का था, वो बिगिन हुआ। जो कि पल्लवा रूलर जिसके अब एक रूलर तो होगा जिसके अंडर यहाँ पे बिगिन हुआ होगा, वो है यहाँ पर महेंद्र वर्मन। जो टेम्पल्स डेवलप होते थे ड्यूरिंग पल्लवा डायनेस्टी के, वो बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश हुए, ठीक है, बहुत ज़्यादा स्टाइलिश दिखे। और यहाँ पे फोर स्ट्रेटे-, फोर स्टेजेस में यहाँ पे ये टेम्पल्स बनाए गए अंडर SOUTH INDIAN Art में। यहाँ पे टेम्पल Architecture जो साउथ इंडियन का था, SOUTH INDIA का, वो यहाँ पे फोर स्टेजेस में यहाँ पे कवर करा गया। अब चार स्टेज अलग अलग हैं, वो ग्रुप में स्टेजेस हैं, यानी कि एक, एक हमारा हो गया महेंद्र ग्रुप, नरसिम्हा ग्रुप, ऐसे ही यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। पहला है हमारा महेंद्र ग्रुप, ठीक है। फोर स्टेजेस में बट गए हैं यहाँ पर, और यहाँ पे टेम्पल Architecture फोर स्टेजेस में बांट दिए गए हैं। तो किस किस तरीके के, यानी कि मान लीजिए आपको इस तरीके से समझा देता हूँ मैं। हमारा एक पल्लवा रूलर सबसे पहले, ठीक है, महेंद्र वर्मन आया। महेंद्र वर्मन के अंदर यहाँ पे हमारे साउथ इंडियन का Art कवर हो रहा था। अब इसके अंडर यहाँ पे फोर, फोर स्टेज यानी फोर रूलर्स आए, चार ग्रुप बनाए गए। एक महेंद्र ग्रुप, महेंद्र ग्रुप बनाया गया, दूसरा नरसिम्हा ग्रुप बनाया गया, और तीसरा हमारा राजसिम्हा ग्रुप बनाया गया, चौथा हमारा नंदी वर्मन ग्रुप बनाया गया, ठीक है। तो ये चार हमारे ग्रुप्स बनाए गए। अब ये चार जब ग्रुप्स बनाए गए तो इसके अंडर यहाँ पे ये अपनी जगह अपना Architecture देख रहे हैं, टेम्पल Architecture ये अपनी जगह बना रहे हैं, ये अपनी जगह, तो सबके स्टाइल्स भी अलग-अलग होंगे। वही चीज़ यहाँ पे हम लोगों को डिस्कस करनी है। तो जो महेंद्र, महेंद्र ग्रुप था वो first stage of Pallava Architecture था, ठीक है, आपको याद रखना है, first stage of Pallava Architecture था महेंद्र ग्रुप। जो टेम्पल्स यहाँ पे महेंद्र वर्मन ग्रुप के अंदर बनाए जाते थे वो ज़्यादातर रॉक कट टेम्पल्स हुआ करते थे। ज़्यादातर रॉक कट टेम्पल्स, यानी कि ज़्यादातर क्या रॉक कट टेम्पल्स ही वहाँ पे बनाए जाते थे महेंद्र ग्रुप में।
फिर उसके बाद अंडर हिम जो टेम्पल्स टेम्पल्स को जाना जाता था, कैसे जाना जाता था? मंडपास के, ठीक है। टेम्पल्स को क्या कहा जाता था? मंडपास कहा जाता था ऐसा। लेकिन हमारा नागरा स्टाइल में नहीं था, अभी हमने पहले पढ़ा था, तो नागरा स्टाइल में तो मंडपा हॉल हुआ करता था, एक असेंबली हॉल हुआ करता था, ठीक है। तो यहाँ पर ये, अ, हमारा, अ, जो महेंद्रा ग्रुप में ये पूरा रॉक कट टेम्पल मंडपा के नाम से जाना जाता है। और जैसा नागरा स्टाइल में होता था ये असेंबली हॉल हुआ करता था, ऐसा यहाँ पर कुछ नहीं है। उसके बाद हमारा जो दूसरा ग्रुप होता है वो है नरसिम्हा ग्रुप। अब नरसिम्हा ग्रुप जो है वो हमारा सेकंड स्टेज है टेम्पल Architecture के डेवलपमेंट का, जो कि SOUTH INDIA में हुआ, ठीक है। वो सेकंड ग्रुप है हमारा, सेकंड स्टेज आ गया हमारा नरसिम्हा ग्रुप। जो रॉक कट टेम्पल्स हुआ करती थी, यानी कि जैसा अभी फर्स्ट स्टेज में रॉक कट टेम्पल्स थी, ऐसे यहाँ पे जो रॉक कट टेम्पल्स हुआ करती थी वो डेकोरेट कर दी गई इंट्रिकेट स्कल्पचर्स के थ्रू, ठीक है। अब जो नरसिम्हा ग्रुप में क्या हुआ, इंट्रिकेट स्कल्पचर्स यानी कि बहुत ही जटिलता से, यानी बहुत ही घनी नक्काशी स्कल्पचर्स के थ्रू यहाँ पर, अ, ये यहाँ पर टेम्प-, रॉक कट टेम्पल्स हैं उन्हें यहाँ पर डेकोरेट कर दिया गया। फिर जो मंडपास थे उन्हें यहाँ पे डिवाइड कर दिया गया अलग-अलग पार्ट्स में, जिसे हम लोग रथ्स कहते थे, ठीक है। इसी ग्रुप में, इसी ग्रुप के अंडर जो ये न-, नरसिम्हा वर्मन ग्रुप है, यहाँ पे मंडपास जो हुआ करते थे, यानी कि मंडपास क्या हुआ करते थे, टेम्पल्स हुआ करते थे। अब मंडपास को यहाँ पे ग्रुप, अ, अलग-अलग, अ, हिस्सों में बांट दिया गया, सेपरेट कर दिया गया, जिसे हम रथ, रथ्स कहते थे, ठीक है। रथास लिखा हुआ है, रथ्स कहते थे। अब जो बड़ा वाला हुआ करता था, यानी कि एक बड़ा जो टेम्पल हुआ करता था वो होता, उसे हम कहते थे धर्मराजा रथ। याद रखना है आपको ये सारी चीज़ें। जो बड़ा टेम्पल हुआ करता था उसे हम धर्मराजा रथ कहते थे, बट जो छोटा टेम्पल हुआ करता था उसे हम द्रौपदी रथ कहते थे। बड़े वाले को हम धर्मराजा, अ, धर्मराजा और उसके बाद छोटे वाले को द्रौपदी रथ। और जो डिज़ाइन थे टेम्पल के, जो द्रविडियन स्टाइल ऑफ Architecture है, वो सक्सेसर था धर्मराजा रथ का, ठीक है। Is a successor of the Dharmaraja Rath. Successor के भी पूर्वज, मतलब सक्सेसर मतलब पूर्वज होता है, सक्सेसर यानी धर्मराजा रथ के भी पहले। एक बार और देख लेते हैं हम लोग, यहाँ पे जो टेम्पल्स हुआ करते थे वो अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड कर दिए गए। अब जो बड़ा वाला होता था उसे धर्मराजा कहते थे, छोटा वाला द्रौपदी। उसके बाद हमारा यहाँ पे पंचरथास टेम्पल, जो कि महाबलीपुरम, यहाँ पे एग्जाम्पल है तमिलनाडु का, जो तमिलनाडु में है, हमारे यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे लिया गया है, जो कि किसके अंडर, नरसिम्हा ग्रुप के अंदर। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं जो टेम्पल्स हैं यहाँ पे हम लोग अभी तक देखते हुए आ रहे थे एक ही टेम्पल हुआ करते हैं। यहाँ पे छोटे छोटे वन टू थ्री फोर, ये बड़ा है, ठीक है, बड़ा है तो ये धर्मराजा रथ हो गया, ये छोटे छोटे यहाँ पर ये कौन से हो गए, द्रौपदी रथ। तो ऐसे ही टेम्पल्स वहाँ पे अब बनने लगे थे।
उसके बाद हमारा थर्ड जो आया और ग्रुप वो है राजसिम्हा ग्रुप। अब इसके अंदर किस तरीके के टेम्पल्स बन रहे थे? अब जो राज राजसिम्हा वर्मन ग्रुप था, ये हमारा हो गया third stage of temple development. फिर इसमें क्या हो रहा था? अब development of real structural temples. अभी तक जो हम रॉक कट टेम्पल्स के ऊपर काम कर रहे थे, रॉक कट टेम्पल्स बना रहे थे, अब वो सिस्टम चला गया। अब ये जो थर्ड स्टेज है, यहाँ पे रियल स्ट्रक्चरल टेम्पल्स स्टार्ट हो गए, किसके? Instead of rock cut temples. ठीक, फिर उसके बाद एग्जाम्पल्स क्या है हमारे पास? शोर टेम्पल जो कि महाबलीपुरम में है, कैलाशनाथ टेम्पल जो कांचीपुरम में एटसेट्रा। ये हमारे एग्जाम्पल्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, इन सबको याद रखना। छोटे छोटे की नोट्स बना लीजिए कि पॉइंट्स कर गए, पॉइंट्स पॉइंट्स में आप लोग नोट्स बना लीजिए, और जो जो एक चैप्टर है उसे एक पेज, डेढ़ पेज, दो पेज में यहाँ पे कवर करके रख लीजिए, ताकि आपको रिवीजन में बिल्कुल भी दिक्कत ना पड़े। जैसे ही आपको अगर याद है कि हाँ मुझे art art and culture का रिवीजन करना है, वही नोट्स उठाए, दो पन्ने हैं, तीन पन्ने हैं, जो भी हैं एक चैप्टर के, एक पार्ट के, तो उसे पढ़ा जल्दी से, आपको वही चीज़ कवर हो जाएगी। तो आपको नोट्स बना के ज़रूर रखिएगा। फिर उसके बाद आता है हमारा नंदीवर्मन ग्रुप, जो कि हमारा यहाँ पे fourth stage of temple development है ड्यूरिंग द पल्लव डायनेस्टी। यानी अभी पल्लव डायनेस्टी चल रही है, अभी हमने डिस्कस करा था पल्लव डायनेस्टी जो कि महेंद्र वर्मन वहाँ पे बने पहले रूलर, फिर उसके अंडर चार ग्रुप आए, अलग अलग ग्रुप में काम चल रहा है। ठीक है, अभी पल्लव डायनेस्टी चल रही है। जो टेम्पल्स अब बिल्ट हुए वो पल्लव, यहाँ पर नंदी वर्मन ग्रुप में, वो साइज़ में थोड़े छोटे थे। ठीक है, अब ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि ऐस कौन से ग्रुप में सबसे छोटे साइज़ के टेम्पल बनने स्टार्ट हुए। ठीक है, तो यहाँ पे स्मॉलर साइज एंड जो स्मॉलर इन साइज होते थे टेम्पल्स जो हुआ करते थे, फीचर्स जो हुआ करते थे टेम्पल्स के, वो जो ऑलमोस्ट सिमिलर हुआ करते थे Dravidian style of temple architecture के। ठीक है, द्रविडियन स्टाइल से बिल्कुल जो फीचर्स हुआ करते हैं, यानी पहले के अभी फीचर्स हैं जैसे हमने अभी पढ़े थे वो बिल्कुल और इसके सेम हुआ करते थे। आज जब उसके बाद पल्लवा डायनेस्टी डिक्लाइन हुई तो टेम्पल Architecture ने एक न्यू स्टाइल अपनाया चोला किंगडम के अंडर में, जिसे हम लोग Dravidian style of temple architecture भी कहते थे। ठीक है, फिर उसके बाद ये एक न्यू एरा के उसमें देखा गया in the development of temples in the southern India. ठीक है, इसे हम लोग कैसे जानते हैं? डेवलपमेंट ऑफ टेम्पल्स जो है सदर्न इंडिया में इस तरीके से ये अभी मार्क करा गया, यानी कि आज तक लोग हम लोग लोग इसे स्टेज को जो Dravidian style of temple architecture हो, यहाँ से ये स्टार्ट हुआ। अब जो न्यू एरा इसका जो स्टार्ट हो गया है, ठीक है, किसमें? चोला किंगडम के अंडर में। इन द लेटर पीरियड्स यहाँ पे अलग अलग थ्री स्टाइल्स और भी आ गए। चोला किंगडम के बाद यहाँ पे थ्री स्टाइल्स और आ गए। कौन कौन से हमारे वो तीन style? Vesara, Nayak, Nayaka and Vijayanagar style. इस रीजन में ही ये भी तीनों भी एमर्ज हो गए।
अब चोला आर्ट की बात आती है तो हम चोला आर्ट देखते हैं। हमने अभी डिस्कस करा कि चोला आ गया, आफ्टर जब ये पल्लव डायनेस्टी डिक्लाइन हुई तो अब यही टेंपल Architecture को एक न्यू एरा मिल गया तो SOUTH INDIAN ART में, और जिस किसके किसके अंडर में मिला, चोला किंगडम के अंडर में, तो हमारे ये चोला आर्ट आ गया। और जो ये चोला स्टाइल है इसे हम द्रविडियन स्टाइल ऑफ Architecture भी कहते हैं, ठीक है, कंफ्यूज मत होना बिल्कुल भी। अब जो ये स्टाइल था टेम्पल Architecture का चोला आर्ट के अंडर में, तो ये चोला रूलर्स के अंडर में हुआ चला, ठीक है। फिर उसके बाद जो हंड्रेड्स ऑफ टेम्पल्स बनाए गए SOUTH INDIA में अंडर दिस चोला रूलर, ठीक है, हंड्रेड से भी ज़्यादा, सौ से भी ज़्यादा टेम्पल्स बनाए गए। और ये कंटिन्यूएशन था प्रीवियस पल्लव Architecture का, यानी कि पहले जैसे बन रहे थे टेम्पल्स पल्लव डायनेस्टी में, वैसे ही ये लोग कंटिन्यू करते हुए चले गए, वहीं से कंटिन्यू करते हुए चले गए, यानी कि तोड़ा और ऐसे बनाया, कंटिन्यू करते हुए चले गए, थोड़े कम, मतलब थोड़े बहुत थोड़े से वेरिएशंस के थ्रू, यानी थोड़े बहुत ही डिफरेंस बनाए उन्होंने, थोड़े बहुत डिफरेंस क्रिएट करे, वरना वो एज इट इज़ ऐसे ही लेकर चले गए। फिर उसके बाद क्या हुआ, बाद में ये किस, किस नाम से जानने लगे, Dravidian style of temple Architecture, जो कि पहले पल्लवा Architecture था, ठीक है। अब यहाँ पे चोला रूलर्स आ गए, यानी Dravidian style of temple Architecture यहाँ पे स्टार्ट हो गया। तो यहाँ पे इन्होंने क्या कर दिया, कंटिन्यूएशन तो वैसे ही रखा, ठीक है, टेम्पल्स वो लोग बनाते हुए आ गए, हंड्रेड्स ऑफ टेम्पल यानी सौ से भी ज़्यादा टेम्पल बना दिए। बट अब यहाँ पे क्या हो गया, जो स्टाइल ऑफ टेम्पल Architecture था वो Dravidian style of temple Architecture आ गया, क्योंकि पल्लवा डायनेस्टी तो डिक्लाइन हो गई पहले। अब आते हैं फीचर्स के ऊपर जो कि द्रविडियन स्टाइल और चोला स्टाइल के हैं। तो हम लोग देखें तो फर्स्ट फीचर क्या है, फर्स्ट फीचर जो है हाई बाउंड्री वॉल्स हुआ करती थी, यानी कि जो द्रविडियन टेम्पल्स में, जो Dravidian style of temple Architecture में टेम्पल्स बना करते थे, वहाँ पर हाई बाउंड्री वॉल्स हुआ करती थी। यहाँ पे वाई लगाना भूल गया हूँ, हाई बाउंड्री वॉल्स हुआ करती थी ऐसा, लेकिन नागरा स्टाइल में बिल्कुल नहीं था। आपने हमने पढ़ा था ना नागरा स्टाइल में नो बाउंड्री वॉल्स, यानी एक भी बाउंड्री वॉल्स नहीं थी। एक्सेप्शन था भले ही एक आध स्कूल, ओडिशा स्कूल जैसे था, बट यहाँ पे नागरा स्टाइल में हाई बाउंड्री वॉल्स नहीं थी। फिर उसके बाद जो फ्रंट वॉल हुआ करती थी, यानी कि जो गेट एंट्रेंस गेटवे हुआ करता था under Dravidian style of temple Architecture, वो बहुत ही ज़्यादा हाई, यानी कि बहुत बड़े बड़े गेटवेज हुआ करते थे, जिसे हम लोग गोपुरम भी कहते थे। याद रखना है आपको ये भी वर्ड, गोपुरम कहते थे। फिर जो टेम्पल प्रेमिसेस था वो, यानी जो टेम्पल्स का हम लोग एक सकते हैं प्रकल्पना, यानी कि जो टेम्पल्स बनाए जा रहे थे वो पंचयातन स्टाइल में बनाए जा रहे थे। और पंचयातन स्टाइल हम लोग इतनी बार डिस्कस कर चुके हैं गाइस, आपने अगर पहले वीडियोस देखी अच्छे से तो आपको पंचयातन स्टाइल पता होगा। ऑल्दो मैं यहाँ भी बता दे रहा हूँ पंचयातन स्टाइल किस तरीके से वहाँ पर पहले पंचयातन स्टाइल किस तरीके से हुआ करता था। तो एक पहले तो मेन टेम्पल हुआ करता था बीच में बड़ा सा, ठीक है, जो, जो कि हमारे यहाँ पे प्रिंसिपल डिटी यानी कि मेन भगवान बैठे हुआ करते थे, और इसे हम लोग गर्भगृह भी कहते थे, ठीक है। तो इसके किनारे किनारे यहाँ पे छोटे छोटे टेम्पल्स हुआ करते थे।
फोर साइड टेम्पल्स हुआ करते थे। अब ये आप पंचायतन स्टाइल हुआ नहीं हुआ, यानी कि इसके किनारे किनारे छोटे छोटे टेम्पल्स हुआ करते थे। ये तो हमारा मेन टेंपल हुआ करता था और इन चारों को हम लोग सब्सिडरी श्राइन्स कहा करते थे। आपको याद हो तो यहाँ पे देखा होगा वर्ड सब्सिडरी श्राइन्स कहा करते थे। तो ये हमारा होता था पंचायतन स्टाइल। अब जो द्रविडियन स्टाइल था, यहाँ पर क्या हुआ, अब विमान आ गए। विमान यानी कि किसे कह रहे हैं ये लोग? विमान हाल ही के पहले भी थे। विमान क्या कहते हैं आपको नाम से कुछ पता चल रहा, पहले भी थे। विमान यानी कि शिखर, जैसे टेंपल के शिखर होते हैं, विमान यहाँ भी थे, ठीक है, यहाँ पे विमान कहा जा रहा है उन्हें। उसके बाद जो क्राउनिंग एलिमेंट्स था, जो कि हमारा आ, वो हमारा ऑक्टागन की शेप में था, जिसे हम लोग शिखर कहते थे। यानी कि जो अब शिखर बनने लगे वो कुछ इस तरीके से, आ, कुछ इस तरीके से नहीं, मतलब थोड़ा यहाँ पे बन नहीं पा रहा है, मैं अभी आपको पिक्चर दिखाऊंगा। कुछ इस तरीके से बनते थे ऑक्टागन उसमें, तो जो कि सिमिलर हुआ करते थे कलश, Nagara style of temple architecture. यानी Nagara style of temple architecture में किस तरीके के शिखर हुआ करते थे, पहले ऐसे हुआ करता था, फिर इसके ऊपर एक बड़ा सा अमालका हुआ करता था, फिर उसके ऊपर कलश हुआ करता था, ठीक है। जो कि यहाँ पे जो शिखर है ये सिमिलर है, सिमिलर है कलश के, कलश से, जो कि हमारा नागरा स्टाइल में था। अब यहाँ पे क्या हुआ, इस पॉइंट में क्या बता रहे हैं कि जो Dravidian style of temple architecture थे, यहाँ पे जो पंचायतन स्टाइल अपनाया था ये हमने पढ़ लिया। फिर उसके बाद जो पंचायतन स्टाइल था, अब यहाँ पर जो मेन टेम्पल था बीच वाला, इस पे तो शिखर हुआ करते थे, विमान हुआ करता था, बट जो फोर सब्सिडरी श्राइन्स हुआ करते थे, यानी कि सॉरी गाइस, जो फोर सब्सिडरी श्राइन्स हुआ करते थे, यानी कि ये मान लीजिए चार टेम्पल्स यहाँ हैं, इनके ऊपर ये शिखर नहीं हुआ करते थे। यहाँ पे लिखा हुआ है पॉइंट, जो सब्सिडरी श्राइन्स हुआ करते थे उनके ऊपर विमान नहीं हुआ करते थे, बट जो एक प्रिंसिपल हमारा आ, मंदिर हुआ करता था, बीच में मेन टेम्पल हुआ करता था, वहाँ पर विमान हुआ करता था। अब जो असेंबली हॉल हुआ करते थे अंडर दिस टेम्पल आर्किटेक्चर, जो कि कनेक्टेड हुआ करते थे गर्भगृह से by a vestibular tunnel known as अंतराल। अब यहाँ पे अंतराल भी है, पहले भी अंतराल था, हमने पढ़ा था। अंतराल किसे कहते हैं, यानी कि हमारा गर्भगृह है, ठीक है, यहाँ प्रिंसिपल टेम्पल हमारा यहाँ पे अंदर प्रिंसिपल डीटी बैठे हैं, और ये गर्भगृह है, ये हमारा मंडप है, ठीक है, इसको कनेक्ट करने वाला मंडप से हमारा, इसको असेंबली हॉल से हमारा गर्भगृह को कनेक्ट करने वाला जो टनल हुआ करता था, इसे हम अंतराल कहते थे, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या दे रहा है। जो एंट्रेंस हुआ करता था गर्भगृह का, वहाँ पे स्कल्पचर्स हुआ करते थे एंट्रेंस पे ही, किन किन के, द्वारपाल के, मिथुन के और यक्षास के, ठीक है। एंट्रेंस हुआ करता था गर्भगृह का, यानी कि गर्भगृह का जो एंट्रेंस हुआ करता था, यहाँ पे उसके एंट्रेंस पे ही द्वारपाल हो गए, ठीक है, और मिथुन यक्षास के स्कल्पचर्स हुआ करते थे। अब जो प्रेजेंस ऑफ वाटर टैंक था इनसाइड द टेम्पल, वो यहाँ पे एक यूनिक फीचर था द्रविडियन स्टाइल का, यानी कि अवेलेबल थे वाटर टैंक्स भी।
वाटर टैंक्स अवेलेबल है तो यहाँ पे आप थोड़ा बहुत ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं, यानी कि पानी की वहाँ पे प्रॉब्लम्स भी होंगी रिलेटेड, तो यहाँ पे वाटर टैंक्स भी दिए हुए हैं। एग्जाम्पल हमारे पास है बृहदेश्वरा टेम्पल जो कि तंजोर में है, जो कि किन्होंने बनवाया, राजा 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 one in one zero one one A D में बनवाया है। आपको पिक्चर पहले हम लोग यहाँ पे अब पूरा का पूरा Architecture समझते हैं कि हमारा द्रविडियन स्टाइल के टेम्पल्स किस तरीके से यहाँ पे बिल्ड करे जाते थे। ये हमारे पास पूरा Architecture है कि इस तरीके से यहाँ पर इस डिज़ाइन में मैप जैसे होते हैं, जैसे डिज़ाइन करते हैं घर वगैरह, वैसा ही यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से बना हुआ है। तो हमारा जो प्रिंसिपल टेम्पल हुआ करता था, गर्भगृह है, ये है, ठीक है, हमारा गर्भगृह हुआ करता था ये मेन टेम्पल आप समझ लिए। ये गोपुरम यानी गोपुरम यानी एंट्रेंस गेट, यहाँ से हम गए मंदिर में, आगे बढ़े तो यह हमारा हुआ मंडप, असेंबली हॉल जिसे क्या करते थे, ठीक है, असेंबली हॉल हुआ। अब हम आगे की साइड गए और आगे की साइड गए तो मंडप जैसे मैंने बताया, मंडप और गर्भगृह को जो कनेक्ट करता रास्ता, टनल जो हुआ करती थी वो अंतराल हुआ करता था, यहाँ पे अंतराल हुआ। फिर उसके बाद जो ये टेम्पल हुआ करता था मेन टेम्पल, इसके ऊपर शिखर हुआ करता था, विमान जिसे कहते थे। फिर यहाँ पे वाटर टैंक भी प्रेजेंट था। उसके बाद सब्सिडरी श्राइन्स थे और सब्सिडरी सब्सिडरी श्राइन्स के ऊपर हमारे शिखर नहीं थे, ठीक है। हमारा इस तरीके से वहाँ पे टेम्पल्स बिल्ट हुआ करते थे। ये हमारा Architecture था। कहाँ पर, अंडर किसमें, जल्दी से कमेंट करिए बिना रोके, बताता हूँ अब। Dravidian style of temple architecture के अंडर में। देन उसके बाद हमारा अब स्कल्पचर की बात करें, टेम्पल Architecture की तो हमने बात कर ली अच्छे से, कुछ इस तरीके से डिज़ाइन हुआ करते थे टेम्पल्स के, जो कि हमारा अभी हमने पढ़ा था ना बृहदेश्वरा टेम्पल जो कि तंजोर में है, वो यह है हमारा टेम्पल। तो अब हम स्कल्पचर की बात करेंगे। टेम्पल्स Architecture हमने पढ़ लिया कि किस तरीके से टेम्पल को डिज़ाइन करा जाता था। अब स्कल्पचर कैसे हुआ करते थे, किसमें, चोला Art में। चोला, चोला Art है, चोला Art हमने पढ़ लिया, चोला Architecture. अब चोला स्कल्पचर पढ़ेंगे कि स्कल्पचर जो मेन वहाँ पे था नटराज था। नटराज जो, जो कि बहुत पहले से ही आया हुआ है, मतलब बहुत पहले से ही फॉलो करा जा रहा है, बट यहाँ पे हमने कुछ ज़्यादा इसके ऊपर रोशनी डाली है। तो हम यहाँ पर अब जो फीचर्स वगैरह कवर करते हैं इनके, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग चोला स्कल्पचर। तो देखते हैं चोला स्कल्पचर, जो इम्पोर्टेंट फीचर हुआ करता था चोला टेम्पल्स का, वो importance placed on the decoration through sculpture. अब यहाँ पे जो एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर था चोला टेम्पल का, वो जो टेम्पल्स को डेकोरेट करते थे वो डेकोरेट ही स्कल्पचर्स के थ्रू करते थे, ठीक है। अब तो आप समझ सकते हैं कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंस हो गया स्कल्पचर का और चोला स्कल्पचर का, फिर कितना ज़्यादा यूज़ होता होगा कि वो लोग टेम्पल्स को डेकोरेट करने के लिए ही स्कल्पचर्स का यूज़ करते थे।
फिर जो एक इंपॉर्टेंट पीस है चोला स्कल्पचर का, वो है स्कल्पचर ऑफ नटराज। मैंने अभी जैसे बात करा था, तो हम अब स्कल्पचर जो कि नटराज का, जिसे हम नटराज कहते हैं, मैं आपको पिक्चर दिखा देता हूँ, उसके बारे में हमें पढ़ना है। ये है हमारा नटराज का स्कल्पचर, ठीक है, चोला पीरियड टाइम पे जो ज़्यादातर यूज़ हुआ, तो हम लोग इसके बारे में ही डिस्कस करने वाले हैं अंडर चोला स्कल्पचर। अब जो ये नटराज स्कल्पचर है वो तांडव डांस पोस्चर में है, हमने अभी देखा। फिर जो अर्लीस्ट नोन नटराज स्कल्पचर, जो कि ये जो नटराज स्कल्पचर था ये बहुत पहले से चलता हुआ आ रहा है, यानी कि रावण फाड़ी केव जो कि एलहोल में है तब से ही चलता हुआ आ रहा है। बट यहाँ पे जो है स्कल्पचर, जो ये नटराज स्कल्पचर था वो अपने पीक तक पहुँच गया, यानी कि नटराज स्कल्पचर पहले से ही है, ठीक है, पहले से ही वो लोग काम यूज़ लेते हुए आ रहे हैं, पहले से ही वो चलता हुआ आ रहा है नटराज स्कल्पचर, यहाँ पे बहुत ज़्यादा यूज़ करने लगे। फिर उसके बाद जो फीचर्स हैं नटराज स्कल्पचर के, वो अब उसके बारे में हम बात करेंगे। बहुत सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं नटराज स्कल्पचर के, जिसमें से क्वेश्चंस बहुत सारे बनते हैं, UPSC बहुत सारे क्वेश्चंस पूछता है, तो हमें अब फीचर्स डिस्कस करना है। जो नटराज स्कल्पचर का अपर राइट हैंड है, उस हाथ में ड्रम है, जो क्या बताता है, साउंड ऑफ क्रिएशन, ठीक है, जो सिग्निफाई करता है साउंड ऑफ क्रिएशन, यानी कि जो भी कुछ बना है वो उनके डमरू के आवाज़ से क्रिएट हुआ हुआ है, ठीक है, जो भी क्रिएशंस हैं वो डमरू के उस आवाज़ से क्रिएट हुई हुई हैं। ये रही हमारी पिक्चर, यहाँ पर इनके हाथ में यहाँ पर है डमरू। फिर उसके बाद है सेकेंड फीचर इज जो अपर लेफ्ट हैंड है, उस हैंड में एटर्नल फायर, मान लीजिए कैम्फर होगा, कपूर होगा, ठीक है, क्या हुआ, एटर्नल फायर है, जो कि रिप्रेजेंट करता है डिस्ट्रक्शन। यहाँ पे तो क्रिएशंस हो गए जो कि इनके डमरू के साउंड से हुए हैं, फिर यहाँ पर डिस्ट्रक्शन जो बता रहा है, सिग्निफाई कर रहा है जो उनके हाथ में एटर्नल फायर है, ठीक है। अब डिस्ट्रक्शन का मतलब यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जो भी कुछ आया है धरती पे उसे जाना भी है, ठीक है, कितनी अच्छी बात है। उसके बाद जो थर्ड फीचर है, जो लोअर राइट हैंड है वो अभय मुद्रा के उसमें, अभय मुद्रा के जेस्चर में बना हुआ है, जो कि बता रहा है, सिग्निफाई करता है बेनेडिक्शन और devotee not to be afraid. Benediction यानी वो मंगल कामना करता है, वो जो उनका पोस्चर है, और वो कहता है कि डिवो यानी भक्तों को कभी भी दुख नहीं होना चाहिए, ठीक है, सैड नहीं होना चाहिए, बी हैप्पी, आपको भी हमेशा खुश ही रहना चाहिए, चाहे कुछ भी हो, मुस्कुराकर चीज़ों से, मुस्कुराकर चीज़ों से लड़ना चाहिए, ठीक है गाइस, याद रखना इस बात को। उसके बाद जो नेक्स्ट फीचर है, जो लोअर लेफ्ट हैंड है उस स्कल्पचर का, अब यहाँ पे हम बात करते हैं। हमने इस हैंड की बात कर ली, कपूर, इस हैंड की बात कर ली। अब जो ये लोअर यानी कि ये वाला हैंड है वो जो अपरेज लेग की तरफ जा रहा है, ठीक है, ये वाला हाथ जो अपरेज लेग की तरफ फेस करता है, ये रहा जो लोअर लेफ्ट हैंड है जो पॉइंट्स करता है टुवर्ड्स अप्रेज्ड फूड, ठीक है, वो क्या करता है, पाथ ऑफ सैल्वेशन को इंडिकेट करता है। पाथ ऑफ सैल्वेशन यानी मोक्ष का रास्ता बताता है। उसके बाद नेक्स्ट फीचर इज जो शिवा जो डांसिंग है, यहाँ पे जो ये स्कल्पचर है वो डांसिंग स्कल्पचर डांसिंग के पोज में बना हुआ है जैसे हमने देखा। और जो ये डांस कर रहे हैं शिवा, वो एक छोटे से स्मॉल ड्वार्फ यानी कि एक बोने के ऊपर चढ़े हुए हैं, जो कि ड्वार्फ यानी कि ड्वार्फ से क्या पता चलता है, ड्वार्फ क्या दर्शाता है कि ignorance and the ego of an individual, यानी ईगो एक किसी भी बंदे का या किसी भी बंदी का ईगो हमेशा दबा का दबा ही रह जाता है, तो कोई फ़ायदा नहीं है ईगोइस्टिक यानी ईगो दिखाने से, ठीक है। तो हम लोग देख लेते हैं स्कल्पचर को फिर से। जो यहाँ पे डांसिंग यहाँ पे स्कल्पचर बना हुआ है शिवा का, वो एक ड्वार्फ यानी कि एक बोने के ऊपर बनाया गया है, जो कि ये दर्शाता है ईगो हमेशा दबा ही रह जाता है। फिर उसके बाद जो मैटेड और फ्लोइंग लॉक्स हैं शिवा के, यानी कि जो शिवा के यहाँ पे अभी स्कल्पचर में जो बाल बनाए गए हैं, ठीक है, बाल बनाए गए हैं, वो ये दर्शा रहा है फ्लो ऑफ रिवर गंगा, यानी कि ऐसा लग रहा है कि गंगा रिवर बह रही है, आप देख सकते हैं, ठीक। उसके बाद यहाँ पर जब ऑर्नामेंटेशन की बात आती है, अब ऑर्नामेंटेशन में एक कान में शिवा ने मेल इयरिंग पहना है, ठीक है, शिव ने यहाँ पे एक कान में मेल इयरिंग पहना है, जब और दूसरे कान में फीमेल पहन रखा है, फीमेल इयरिंग, ठीक। फिर उसके बाद जो कि ये रिप्रेजेंट करता है fusion of male and female, यानी कि ये क्या बताता है, मेल और फीमेल का फ्यूजन, जिसे हम लोग अर्धनारीश्वर भी कहते हैं, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट फीचर क्या बता रहा है, जो स्नेक उनके गले में है, ठीक है, गले में नहीं है, सॉरी, हाथ में, आर्म पे यहाँ पे ट्विस्ट हुआ हुआ है, आर्म पर, यहाँ पर, तो जो स्नेक इनके आर्म पर ट्विस्ट हुआ हुआ है वो क्या बताता है, वो सिंबलाइज करता है कुंडलिनी पावर, ठीक है, कुंडलिनी पावर। अब कुंडलिनी पावर क्या होती है, जो कि ये दर्शाती है, जो कुंडलिनी पावर हमारे ह्यूमन स्पाइन, स्पाइन क्या होती है, रीढ़ की हड्डी, ठीक है, वो वहाँ पर रहती है हमारी पावर, और ये दर्शाती है कि हमें सुस्त नहीं रहना है बिल्कुल भी, क्योंकि हमें खुद ही अपनी जो फीचर्स हैं, अपने अंदर की क्वालिटीज़ हैं, वो हमें परखनी है और उसके ऊपर काम करके उसी से ही अपनी सक्सेस पाना होता है, क्योंकि सबके अंदर, हर एक के अंदर कोई ना तो कोई खूबी ज़रूर होती है, कोई ना तो कोई खूबी हर एक के अंदर होती है। तो अपने अंदर की खूबी ढूंढो, उस पर काम करो और अपनी सक्सेस अचीव करो।
फिर उसके बाद हमारा लास्ट फीचर क्या कहता है, जो नटराज है सराउंडेड बाय, यानी कि जो हमारा स्कल्पचर है वो एक निम्बस ऑफ ग्लोइंग लाइट्स जो कि सिम्बलाइज करती है vast ending cycles of time. मैं आपको पहले बता देता हूँ, फिर उसके बाद वहाँ पे हम स्कल्पचर में देखेंगे जो निम्बस लाइट है। जो ये हमारी नटराज के किनारे किनारे लाइट्स हैं वो ये बताती हैं कि जो हमारा ये टाइम है, ठीक है, टाइम वो हमेशा चलता ही रहता है और चलता ही रहेगा। टाइम कभी नहीं रुकता है और ना ही कभी रुकेगा। तो आपको क्या करना है, टाइम के साथ ही हमेशा अपने आप को अपडेट रखना है और टाइम के साथ ही वर्क करते हुए रहना है, क्योंकि टाइम आपके लिए कभी नहीं रुकेगा। आप रुक जाओगे अपने काम के लिए, आपको भी नहीं रुकना है क्योंकि टाइम नहीं रुकने वाला और टाइम चलता रहेगा और आपको भी टाइम के साथ साथ चलना है। तो ये जो हमारी पीछे की लाइट्स हैं आ रही हैं यहाँ पे, वह ये चीज़ बताती हैं। ठीक है गाइस, तो अब यहाँ पर बात करते हैं हम लोग, हमारा चोला आर्ट कंप्लीट हुआ, चोला स्कल्पचर कंप्लीट हुआ, पल्लवा डायनेस्टी के जो चार ग्रुप्स आए, चार ग्रुप्स के अंदर क्या क्या बना, किस किस तरीके से टेम्पल Architecture हुआ, वो हमें डिस्कस हुआ SOUTH INDIAN ART में। अब एक, अब क्या आता है, अब अदर स्कूल्स ऑफ आर्ट, यानी हमने अभी पढ़ा था अलग अलग स्कूल्स ऑफ आर्ट, नायका स्कूल था, वेसारा, विजयनगर, विजयनगर, तो यहाँ पे स्कूल ऑफ आर्ट थे ना, तो हमें अब इन सब के बारे में डिटेल में पढ़ना है कि इन सब के अंदर क्या-क्या चीज़ें हुआ करती थी, कैसे कैसे ये सारे जो इस, इनके अंडर टेम्पल Architecture था वो किस तरीके से डिज़ाइन हुआ करता था। टेम्पल Architecture, नायका, नायका स्कूल और यहाँ पर वेसारा स्कूल, ये सब हमने नंदीवर्मन ग्रुप के अंडर पढ़े थे ना, तो ये सब अदर स्कूल ऑफ आर्ट में, क्योंकि क्वेश्चंस पुट हो जाते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चंस बन जाते हैं, तो इस वजह से यहाँ पर ये कवर करना ज़रूरी है। तो जो हमारा नायका स्कूल था, नायका स्कूल ऑफ Architecture जो था वो फ्लोरिश्ड हुआ, यानी कि वो बढ़ता गया किसमें, नायका रूलर्स के अंडर में। और टाइम पीरियड क्या था, सिक्सटीन सेंचुरी से लेके एटीन सेंचुरी एडी तक। इस, इस स्कूल ऑफ Architecture को हम लोग मदुराई स्कूल भी कहते थे। ठीक है, अब जो ये इसका आर्किटेक्चरल था वो सिमिलर था द्रविडियन स्टाइल से, और क्या था यहाँ पे इस्लामिक इन्फ्लुएंस भी था। ठीक है, अब इस्लाम से कुछ रिलेटेड यहाँ पे इस्लामिक इन्फ्लुएंस भी यहाँ पर ऐड करा गया अपने स्कल्पचर, अपने Architecture में। और क्या था, प्रेजेंस ऑफ प्राकर्म्स और huge corridors in the portico. अब यहाँ पे पोर्टिको यानी कि जो वेरांडा था वो बहुत बड़े बड़े यहाँ पे कॉरिडोर्स बनने लगे। जो नायका स्कूल था यहाँ पे कॉरिडोर्स जो थे, यानी कि बहुत कॉरिडोर्स जो होते हैं गर्भगृह के अराउंड में, सॉरी गर्भगृह के अराउंड में नहीं होते, यहाँ पे जो कॉरिडोर्स यानी कि वरांडा हुआ करते थे वो बहुत बड़े बड़े हुआ करते थे। अभी हम लोग एक टेंपल है मीनाक्षी टेंपल जो कि मदुरई में है, उसकी पिक्चर देखेंगे, वहाँ से आपको एकदम क्लियर होगा। और जो गर्भगृह के अराउंड रास्ता होता था, जिसे हम लोग जहाँ पे हम लोग प्रदक्षिणा करते थे, जिसे हम लोग एम्बुलेटरी पैसेज वे कहते थे, वो वहाँ पे रूफ से कवर हुआ करता था। ठीक है, अब वहाँ पे रूफ भी आ गए। और जो गोपुरम, गोपुरम क्या हुआ करते थे हमारे गेटवेज, एंट्रेंस गेटवे, जो गोपुरम बिल्ट हुआ करते थे नायक रूलर्स में, वो बहुत बड़े बड़े गोपुरम हुआ करते थे। ठीक है, लार्जेस्ट गोपुरम हुआ करते थे। और जो मीनाक्षी टेम्पल का गोपुरम है वो यहाँ पर टॉलेस्ट गोपुरम वर्ल्ड का है। ठीक है, टॉलेस्ट गोपुरम कहाँ का है? मीनाक्षी टेम्पल का, पूरे वर्ल्ड में। फिर उसके बाद जो आर्ट ऑफ गोपुरम थी यहाँ पे, वो अपने क्लाइमेक्स तक पहुंची under Nayaka school of style of architecture. फिर उसके बाद जो टेम्पल Architecture था वो फील्ड था इंट्रिकेट कार्विंग से, यानी कि नक्काशियों के थ्रू वो पूरा का पूरा भरा हुआ था स्ट्रक्चर, यानी बहुत कारीगरी करी गई थी उसके ऊपर। एग्जाम्पल हमारे पास मीनाक्षी टेम्पल जो कि मदुरई में है। तो यह है हमारा मीनाक्षी टेम्पल जो कि मदुरई में है, जो हमने अभी एग्जाम्पल लिया था। आप देख सकते हैं जो कॉरिडोर्स हैं बहुत बड़े बड़े हैं, शिखर्स, और इसके वर्ल्ड्स लार्जेस्ट गेटवे यहाँ पे वर्ल्ड का इसी टेम्पल का, मीनाक्षी टेम्पल जो कि मदुरई में है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे हम अपना आज का लेक्चर ख़त्म कर रहे हैं। इसके आगे से हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे, तो बने रहिएगा और अपनी प्रॉब्लम्स को कमेंट में बताते रहना, वहाँ पे आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करी जाएगी। तो गाइस आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं आपसे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में।